तो आज आप लोगों का टेस्ट है, है ना। तो आज हम लोग हड़प्पा सभ्यता का टेस्ट लेंगे, है ना। हम लोग चार दिनों के अंदर हड़प्पा सभ्यता को बहुत ही अच्छे से पढ़े थे। पहला दिन हम लोग हड़प्पा सभ्यता के बारे में जाने थे कि हड़प्पा सभ्यता क्या है, इसके बारे में लोगों को मतलब विद्वानों को कैसे धीरे धीरे जानकारी हुई, कैसे सारे लोग इस हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानने के लिए इच्छुक हुए, इसकी खुदाई की, अच्छे से इसके बारे में जाने थे, ठीक है। कहाँ कहाँ पे स्थल का पे पता चला सब लोगों को, है ना, इसका विस्तार देखे थे। फिर इसका कह सकते हैं जो इसमें हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो कौन लोग थे, भारतीय लोग थे, कहाँ के लोग आके इस पूरे सभ्यता का विकास किए थे भारत में, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग जाने थे कि इसका काल मतलब आज से कितना दिन ये पुराना है, इसके बारे में जाने थे। फिर इसके बाद नेक्स्ट डे हम लोग जाने थे हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे उनका रहन सहन, खान पान या घर का जो कह सकते हैं बनावट, ये सब कैसा था, इसके बारे में जाने थे, ठीक है। और थर्ड वीडियो में हम लोग हड़प्पा सभ्यता का कह सकते हैं आर्थिक जीवन जाने थे कि वो लोग कैसे अपना रोज़गार को रोज़गार उसका क्या था। फिर उसके बाद हम लोग जाने थे कि कि जो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे उन लोगों का उद्योग धंधा क्या था, है ना। उसके बाद दाह कर्म जो था वो किस सिस्टम, कैसा सिस्टम था। अभी के समय जो है हिंदू लोग में उन लोग को जलाया जाता है, मुसलमान लोग में दफन किया जाता है, है ना, तो उस वक्त कैसा सिस्टम था। फिर लास्ट जो फोर्थ डे डे था उसमें हम लोग जाने थे कि हड़प्पा सभ्यता जो है, है ना, उन उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक था, उसमें जो मेन स्थल थे, जो प्रमुख प्रमुख जो स्थल थे जिनको विद्वानों ने नगर की संज्ञा दी थी, उन सारे स्थलों के बारे में जाने थे कि वो कहाँ है, किस राज्य में है, किस नदी के किनारे है, किस ज़िला में है। फिर उसके बाद जाने थे कि वहाँ से क्या क्या मिला है कि नहीं। तो इतना बात हम लोग चार दिनों में अच्छे से कर सकते हैं हड़प्पा सभ्यता के पूरे इतिहास को या हड़प्पा सभ्यता के पूरे बात को हम लोग अच्छे से जान चुके थे। आज पाँचवा दिन है, मतलब हड़प्पा सभ्यता का आज टेस्ट है, तो सारे लोगों को से टेस्ट लिया जा रहा है ना। आपको भी टेस्ट देना है, कैसे टेस्ट दीजिएगा तो आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन शो होगा, है ना। एक बार में कह सकते हैं बीस तीस क्वेश्चन शो होगा। पहले आप टाइमर सेट कर दीजिएगा, जाके करीब है ना पचास मिनट या एक घंटा टाइम टाइमिंग आप सेट कर दीजिएगा, है ना। उसके बाद यहाँ पे यूट्यूब पे आइएगा और यहाँ पे जो क्वेश्चन मिलेगा उसको आप देते रहिएगा, है ना। फिर टाइमर आपका एक घंटा कंप्लीट होगा, उसका छोड़ दीजिएगा, उसका पूरा मिलाइएगा आपको कितना नंबर आया, नहीं तो टाइमिंग को छोड़िए, पूरा आप बनाइएगा बढ़िया से और कमेंट कर दीजिएगा कि आपको कितना नंबर का आया। टोटल है पचहत्तर नंबर का सवाल रहेगा, ठीक है। ये पूरा सवाल आपके मतलब जो स्क्रीन कर सकते हैं मोबाइल में शो होगा, तो वहाँ से आप पूरे का जवाब दे पाइएगा, ठीक है। तो इस चैनल पे मेनली कहा जाता है कि हर दिन क्लास में हिस्ट्री पढ़ाया जाता है, उसी को रिकॉर्ड करके डाल दिया जाता है ना। तो हर दिन क्लास में पढ़ाई होगी तो जाहिर सी बात है आप लोग को भी हर दिन, है ना, कह सकते हैं हिस्ट्री जानने को मिलेगा पूरा कह सकते हैं पूरा सिलेबस कंप्लीट करा दिया जाएगा, है ना। एक क्रम में पढ़ा जाएगा, कहीं कहीं का नहीं, एक क्रम में सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ा जाएगा। पहले हम लोग आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़े थे, फिर उसके बाद सबसे पहले प्राक ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़े थे, फिर उसके बाद आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हड़प्पा सभ्यता को पढ़े, फिर इसके बाद हम लोग नेक्स्ट डे मतलब कल हम लोग, है ना, ऐतिहासिक काल को शुरू करेंगे, ठीक है। कल से ऐतिहासिक काल को शुरू करेंगे, पर आज आप टेस्ट है तो आप लोग अच्छे से टेस्ट दीजिएगा, जो नंबर आएगा कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे शो होगा, ठीक है। तो चलिए टेस्ट दीजिए, तब तक वीडियो को रोकते हैं और वीडियो जब क्लास में एक घंटा हो जाएगा और फिर उसके बाद क्वेश्चन को एक्सचेंज करके क्लास में ही आज ही सबको चेक कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं हम लोग टेस्ट के बाद। चलिए तो अब हम लोग, है ना, अब जो भी टेस्ट हुआ है उन सारे को मिला देते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी हम लोग टेस्ट दिए थे, आप लोग को भी क्वेश्चन स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, है ना, पहले हुआ होगा, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, उन सारे क्वेश्चन को मिला लेते हैं, ठीक है। तो पहला सवाल क्या है, राय बहादुर राय साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया, कहाँ पे, हड़प्पा पे, ठीक है। चलिए आज सत्रह तारीख है ना, हड़प्पा सभ्यता का टेस्ट है, तो पहला कह सकते हैं एक का ऑप्शन बी सही है, ठीक है। दूसरा सवाल समझ में आ गया होगा कि राय बहादुर राय साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया, तो हड़प्पा नामक स्थल पे, ठीक है। चलिए कब, उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। दूसरा सवाल, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की किसने? Option A Cunningham, option B Fleet, option C DC Sarkar या ऑप्शन डी विलियम जोन्स। किसने करवाया था? तो विलियम जोन्स ने करवाया था, तो दो का ऑप्शन डी सही होगा। तीसरा सवाल, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तीसरा सवाल क्या है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? ऑप्शन ए पूर्व पाषाण काल युग, पाषाण युग, या ऑप्शन बी नवपाषाण युग, या ऑप्शन सी लौह युग, या ऑप्शन डी कांस्य युग। तो हड़प्पा सभ्यता जो है कांस्य युग का या कांस्य काल का है, ठीक है, कांस्य युगीन भी बोल सकते हैं। तो तीन का ऑप्शन डी सही होगा। चौथा सवाल, मोहनजोदड़ो की भाषा, मोहनजोदड़ो जो है किस भाषा की शब्द है? ऑप्शन ए हिंदी भाषा का शब्द है, ऑप्शन बी सिंधी भाषा का शब्द है, ऑप्शन सी उर्दू भाषा का शब्द है, या ऑप्शन डी फारसी भाषा का शब्द है। तो मोहनजोदड़ो जो है ऑप्शन बी सिंधी भाषा का शब्द है, ठीक है। चलो, इसका मतलब क्या होता है? मृतकों का टीला या मृत, प्रेतों का टीला या लाशों की समाधि, ठीक है। पांचवा सवाल क्या है? सिंधु निवा सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? ठीक है, ऑप्शन ए सोना का, ऑप्शन बी चांदी का, ऑप्शन सी लोहा का, ऑप्शन डी तांबा का। ठीक है, तो सही क्या होगा? ऑप्शन सी। आप सही कर दीजिए, गलती होगा तो काट दीजिएगा, सही होगा तो सही कर दीजिएगा, ठीक है। तो पाँच का सही जवाब होगा ऑप्शन सी लोहा का। सिंधु सभ्यता के जो लोग थे इन लोगों को लोहा का कोई भी ज्ञान नहीं था, लोहा का इन लोगों ने खोज, मतलब लोहा के बारे में इसको जानकारी नहीं थी। छठा सवाल, हड़प्पा टीले का उत्खनन सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में किसने किया था? मतलब 1826 ईस्वी में सबसे पहले किसको हड़प्पा स्थल से कुछ मिला था? ऑप्शन ए चार्ल्स मैसन को, ऑप्शन बी जॉन ब्रेटन को, ऑप्शन सी विलियम ब्रेटन को, या ऑप्शन डी मार्शल को। किसको मिला था सबसे पहले? तो चार्ल्स मैसन को मिला था सबसे पहले। तो छः का ऑप्शन ए सही होगा। सातवां सवाल, मांडा नगर या मांडा जो स्थल है किस नदी पर स्थित था? ऑप्शन ए सिंधु नदी, ऑप्शन बी सतलज नदी, ऑप्शन सी चिनाब नदी, या ऑप्शन डी झेलम नदी। ठीक है, तो सात का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, जो मांडा है जम्मू कश्मीर के चिनाब नदी के पास है। ठीक है, तो सात का ऑप्शन सी सही होगा। आठवां सवाल, सिंधु सभ्यता के लोग मिट्टी के बर्तनों का किस रंग से रंगते थे? ऑप्शन ए गेरुआ रंग से, ऑप्शन बी काला रंग से, ऑप्शन सी भूरा रंग से, या ऑप्शन डी लाल रंग से। ठीक है, तो सिंधु सभ्यता के जो लोग थे बर्तनों को लाल रंग से रंगते थे, ये लोग सबसे ज़्यादा लाल रंग का प्रयोग करते थे। ठीक है, तो इस वजह से आठ का सही जवाब होगा ऑप्शन डी। नौवां सवाल, विशाल स्नानागार कहाँ मिला था? Option A Harappa, option B Lothal, option C Chanhudaro, या ऑप्शन डी मोहनजोदड़ो। तो नौ का सही जवाब होगा ऑप्शन डी। कहाँ पे मिला था? मोहनजोदड़ो से मिला था। ठीक है, चलिए दसवां सवाल,
दानिश।
दसवां सवाल, चांदी के दो मुकुट कहाँ से प्राप्त हुए? चांदी के दो मुकुट कहाँ से प्राप्त हुए? Option A Kunal, option B Rangpur, option C Lothal या ऑप्शन डी अली मुराद। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए कुणाल से प्राप्त हुआ था चांदी के दो मुकुट। ठीक है, ग्यारहवां सवाल क्या है, सफ़ेद कुआं का प्रमाण किस स्थल से मिला है? सफ़ेद कुआं का प्रमाण किस स्थल से मिला है? Option A Rakhigarhi, option B Bhagwanpura, option C Dholavira या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? सफ़ेद कुआं कहाँ से मिला? ऑप्शन सी धौलावीरा से मिला है। ठीक है, और आप लोग कमेंट कीजिएगा कि भगवानपुरा नामक स्थल किस राज्य में है। ठीक है, भगवानपुरा नामक जो स्थल है वो किस राज्य में है। ठीक है, चलिए बारहवां सवाल, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा बड़ा भवन कौन सा है और किसको कहा जाता है? ऑप्शन ए विशाल स्नानागार को, ऑप्शन बी विशाल अन्नागार को, ऑप्शन सी इनमें दोनों ए और बी को, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी विशाल स्नानागार को मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन या इमारत कहा जाता है। तो बारह का ऑप्शन बी सही होगा। तेरहवां सवाल, विश्व की सबसे पहली नगरीय सभ्यता कौन है? बेबीलोन की सभ्यता, ऑप्शन बी सुमेर की सभ्यता, ऑप्शन सी सिंधु घाटी की सभ्यता या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी सिंधु घाटी सभ्यता जो है विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी है सही होगा। चौदहवां सवाल, हल से जोते खेत के साक्ष्य किस स्थल पर मिले? चौदहवां सवाल क्या है, हल से जोते जोते हुए खेत के साक्ष्य किस स्थल पर मिले? Option A Kalibangan, option B Bhagwanpura, option C Harappa या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए कालीबंगा से मिला है। ठीक है, तो चौदह का ऑप्शन ए सही होगा। पंद्रहवा सवाल, इन सारे सवाल पहले आपको शो हो चुके होंगे या अभी भी शो होंगे। ठीक है, चलिए तो आप सबको मिलाइए और बताइएगा, जरूर कमेंट कीजिएगा कि कितना नंबर आप लोग को आया है। पंद्रहवा सवाल, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए लॉर्ड कर्जन को, ऑप्शन बी अलेक्जेंडर कनिंघम को, ऑप्शन सी दयाराम साहनी को या ऑप्शन डी लॉर्ड डलहौजी को। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का पिता कहा जाता है। तो पंद्रह का ऑप्शन बी सही होगा। सोलहवां सवाल, किस हड़प्पाई स्थल से मालिक के शव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य मिला है या कुत्ते के शव का साक्ष्य मिला है? ऑप्शन ए रोपड़ से, ऑप्शन बी रंगपुर से, ऑप्शन सी कालीबंगा से या ऑप्शन डी धौलावीरा से। तो कहाँ से मिला था? रोपड़ से मिला था। रोपड़ कहाँ है? तो हरियाणा में है। कहाँ पे है?
हरियाणा के हिसार जिला में, ठीक है। तो 16 का ऑप्शन ए सही होगा, 16 का ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। चलिए, और, और क्या कहना है कि आप लोग है ना बताइएगा, कमेंट कीजिएगा। हम पढ़ा चुके हैं कि मध्य पास, पाषाण काल क्या है, पाषाण काल में भी एक स्थल से मिला है क्या, मालिक के शव के साथ कुत्ते को भी दफनाने का साक्ष्य, पाषाण काल का, ठीक है। तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। आप लोग बताइए तो
बलूचिस्तान से कश्मीर।
बागोर बागोर राजस्थान और आद, आ, आ, आदमगढ़ मध्य प्रदेश।
कहाँ से मिला था? नहीं, मध्य प्रदेश, क्या बोलते हैं, मध्य प्रदेश में जो आ, क्या है आदमगढ़ जो है या बागौर जो राजस्थान में है, वहाँ से सबसे पहले पशुपालन करने का साक्ष्य मिला था, खेती का नहीं, ए, इसका नहीं, क्या बोलते
सैलाश्रम भी मिला है।
हाँ बुर्ज होम बुर्ज होम कश्मीर में कश्मीर
हैं, हाँ तो बुर्ज होम से मिला था। कहाँ से मिला था?
कश्मीर बुर्ज
में
कश्मीर के बुर्ज होम से सबसे पहले, है ना, मतलब वहीं से क्या मिला है, मध्य पास, पाषाण काल का। पाषाण काल बहुत लंबा काल पीरियड है, इसलिए इसको तीन भागों में बांट के पढ़ाया जाता है। तो मध्य पाषाण काल जो है, तो मध्य पाषाण काल का ही है ना बुर्ज होम से मिला है, मालिक के शव के साथ कुत्ते के शव को दफनाने का साक्ष्य भी वहाँ से मिला है, ठीक है। चलिए सोलहवां सवाल क्या है, हो चुका है। सत्रहवां सवाल, सत्रहवां सवाल, राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का अवशेष किस रूप किस वर्ष मिला? ऑप्शन ए 1920, ऑप्शन बी 1921, ऑप्शन सी 1922 या ऑप्शन डी 1923। कब मिला? तो 1922 में, मतलब 17 का ऑप्शन सी सही होगा। अठारहवां सवाल, पुरातत्व विभाग की स्थापना किसने की? तो बता चुके थे, बहुत अच्छा से समझाए थे कि लॉर्ड कर्जन ने किया था। किसने किया था? तो 18 का ऑप्शन ए सही होगा। उन्नीसवां सवाल, ठीक है, लॉर्ड कर्जन ने किया था, ठीक है। चलिए कब? 1961 में। उन्नीसवां सवाल भी इसी तरह है। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में पुरातत्व विभाग के महा, अठारह सौ इकसठ नहीं, उन्नीस सौ एक, अठारह सौ इकसठ, हाँ अठारह सौ इकसठ, ठीक है, अठारह सौ इकसठ में क्या था, ठीक है। तो अठारह सौ इकसठ ईस्वी में स्थापित पुरातत्व विभाग के महान दार्शनिक कौन थे? ऑप्शन ए या महानिर्देशक कौन थे, ठीक है। यहाँ पे क्या होना चाहिए, पुरातत्व जो विभाग की स्थापना हुई थी अठारह सौ इकसठ में लॉर्ड कर्जन ने किया था, तो इसके महानिर्देशक मतलब जनरल डायरेक्टर कौन बने थे, है ना, तो डायरेक्टर जनरल कौन बने थे, है ना, तो इसके डायरेक्टर जनरल जो बने थे वो सर जॉन मार्शल बने थे, ठीक है। तो उन्नीस का ऑप्शन ए सही होगा। बीसवां सवाल, हड़प्पा सभ्यता के सबसे दक्षिणी छोर पर कौन स्थित है? हड़प्पा सभ्यता जो स्थल है इसके सबसे दक्षिण में कौन है? तो ऑप्शन ए क्या है, ऑप्शन ए मांडा है, ऑप्शन बी आलमगीरपुर है, या ऑप्शन सी दैमाबाद है, या ऑप्शन डी इनमें कोई नहीं। तो सबसे दक्षिणी छोर पे कौन है? दैमाबाद है। किस राज्य में है? महाराष्ट्र में है। किस नदी के किनारे स्थित है?
हिंडन।
हिंडन नहीं है, प्रवरा नदी के पास है।
प्रवरा नदी हिंडन सहायक नदी है।
चलिए प्रवरा नदी के पास है, ठीक है।
अच्छा हाँ।
चलिए तो 20 का ऑप्शन सही क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, ठीक है। चलिए
हाँ सॉरी।
इक्कीसवां सवाल क्या है, भगत राव हड़प्पा स्थल किस राज्य में अवस्थित है? Option A Gujarat, option B Punjab, option C Maharashtra या ऑप्शन डी राजस्थान। तो भगत राव किसमें, किस राज्य में है? तो गुजरात में, तो ऑप्शन ए सही होगा। बाईसवां सवाल, स्वतंत्र स्वतंत्रता के बाद किस स्थल की सबसे पहले खुदाई की गई थी? तो रोपड़ की की गई थी, ठीक है, तो ऑप्शन 22 का ऑप्शन बी सही होगा। तेईसवां सवाल, चांदी का प्रयोग सबसे पहले किस काल के लोगों ने किया? ऑप्शन ए पाषाण काल के लोगों ने, ऑप्शन बी लौह काल के लोगों ने, या ऑप्शन सी कांस्य काल के लोगों ने, या ऑप्शन डी इनमें कोई नहीं, ठीक है। तो तेईस का ऑप्शन सी सही होगा। चांदी का प्रयोग सबसे पहले कांस्य काल के लोगों ने, मतलब हड़प्पा वासियों ने किया था, इसका मतलब तेईस का ऑप्शन सी सही होगा। चौबीसवां सवाल, भारत में सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया? भारत में ऑप्शन ए तांबा, ऑप्शन बी लोहा, ऑप्शन सी चांदी, ऑप्शन डी सोना। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए कॉपर का किया गया था, मतलब तांबे का किया गया था, ठीक है। तो चौबीस का ऑप्शन ए सही होगा। पच्चीसवां सवाल, हड़प्पा सभ्यता के लोग सेलखड़ी नामक पत्थर कहाँ से प्राप्त करते थे? ऑप्शन ए अफगानिस्तान से, ऑप्शन बी अरब से, ऑप्शन सी राजस्थान से, या ऑप्शन डी इनमें कोई नहीं, ठीक है। तो, तो ये लोग सेलखड़ी नामक पत्थर, सेलखड़ी पत्थर से इन लोगों का, इन लोग मोहर बनाते थे, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता में जो मोहरें मिली है ना, मोहरें मिली है ना, वो सिलखड़ी नामक पत्थर से बना हुआ था, ठीक है। तो ये सिलखड़ी कहाँ से प्राप्त करते थे? तो ये राजस्थान से प्राप्त करते थे, मतलब ऑप्शन सी सही होगा। पच्चीस का ऑप्शन सी सही होगा। छब्बीसवां सवाल क्या है, हड़प्पा सभ्यता भारत के किस भाग में विकसित हुई? हड़प्पा सभ्यता जो इसका विस्तार भारत में मतलब कहाँ पे ज़्यादा देखा गया है? ऑप्शन ए दक्षिण में, ऑप्शन बी पूर्वोत्तर में, पूर्व और उत्तर की तरफ में, या ऑप्शन सी पश्चिम उत्तर में, पश्चिम उत्तर में, या ऑप्शन डी मध्य भारत में, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार देखा गया है वो पश्चिम उत्तर में देखा गया, मतलब भारत को ऊपर साइड में और पश्चिम साइड में, ठीक है, पाकिस्तान के तरफ वाले रीजन में, ठीक है। मतलब भारत में जो उत्तर प्रदेश है ना, वहाँ से लेके इधर राजस्थान, गुजरात, ये हरियाणा, पंजाब, ये सब है, इस एरिया में ज़्यादा इसका विस्तार देखा गया, मतलब कह सकते हैं पश्चिम उत्तर, पश्चिम उत्तर साइड में इसका ज़्यादा विस्तार है। तो छब्बीस का ऑप्शन सी सही होगा। सत्ताईसवां सवाल जो है मिलान करने वाला है, पाँच गो, पाँच को दिया, दिया गया है, इसको मिलान करना है, ठीक है। चलिए, तो स्थल दिया गया और उसके नदी का, किस नदी किनारे इसको मिलान करना है। पहला में क्या है, रोपड़, तो रोपड़ किस नदी किनारे स्थित है? Option A Hindon, option, option क्या है इसमें चार गो पाँच गो दिए हुआ है, तो इसको मिलान करना है ना, तो डायरेक्ट हम आंसर बता दे रहे हैं, जो रोपड़ है वो सतलज नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या है, आलमगीरपुर जो है किस नदी के किनारे स्थित है? आलमगीरपुर, तो ये हिंडन नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे स्थित है? हिंडन नदी के किनारे स्थित है। ये किसकी सहायक नदी है?
हिंडन
हाँ, हाँ, यमुना नदी की सहायक नदी जो है हिंडन है। इसी हिंडन नदी के पास आलमगीरपुर है। किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में।
आलमगीरपुर जिला मेरठ जिला में।
किस जिला में है ये? मेरठ जिला में। चलिए अब तीसरा क्या है इसमें मिलान करने वाला? बनावली। तो बनावली किस नदी किनारे स्थित है? तो ये रंगोई है। या रंगोई कहाँ है? तो ये रंगोई में, रंगोई नदी किनारे है, लेकिन किस राज्य में है ये? तो ये हरियाणा में। किस जिला में है? तो हिसार जिला में। हरियाणा के हिसार जिला में रंगोई नदी के किनारे बनावली स्थित है। ठीक है, चौथा क्या है? हड़प्पा नामक जो स्थल है वो किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा नामक जो स्थल है वो रावी नदी के किनारे स्थित है। मतलब ऑप्शन जो मिलान करने वाला है वो सी सही होगा। पांचवा क्या है? मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है, सिंध राज्य में है और ये कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। ठीक है, चलिए तो मोहनजोदड़ो जो हैगा इसको मिलान करेंगे और जो डी नंबर जो होगा सिंधु नदी में मिलान करेंगे।
ए होगा।
ठीक है, चलिए तो सत्ताईस भी हो गया। चलिए अट्ठाईस भी क्या है? मिलान करने वाला है। ठीक है, चलिए तो खोज वर्ष दिया गया है और स्थल दिया गया है। 1931 में किसका खोज किया गया था? तो चान्हुदड़ो की खोजाई कब की गई थी? 1931 में। किसने किया था? गोपाल मजुमदार ने। किसने? गोपाल मजुमदार ने किया था। फिर उसके बाद क्या है? दूसरा में क्या है? उन्नीस सौ तिरपन। तो उन्नीस सौ तिरपन में किस वर्ष की खुदाई की गई थी? तो इसमें उन्नीस सौ तिरपन में इसमें जो दिया गया है इस पांचों में किस स्थल की खुदाई की गई थी? और तो कालीबंगा की खुदाई की गई थी। और कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित है?
कालीबंगा
कहाँ है? तो राजस्थान में। किस नदी के किनारे स्थित है बताइए?
गोदावरी।
घग्गर नदी।
घग्गर नदी के किनारे स्थित है कि गोदावरी नदी के किनारे स्थित है? आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और आप लोग बताइए।
घग्गर नदी पे जो गोदावरी की सहायक नदी।
नहीं, चलिए तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है।
हम्म।
चलिए घग्गर नदी किनारे स्थित है या गोदावरी, दो ऑप्शन दे दी इसमें से। चलिए उसके बाद क्या सवाल है? ए, कितना सवाल है? संतावन तक हो गया था ना। चलिए 1921 में किस नदी की खुदाई हुई थी, किस स्थल की खुदाई हुई थी? तो हड़प्पा नामक स्थल की खुदाई हुई थी। ये कहाँ पे है?
हड़प्पा रावी नदी किनारे पाकिस्तान में है।
हाँ, किस देश में है? किस राज्य में है? पाकिस्तान के, पाकिस्तान के किस राज्य में?
बलूचिस्तान पंजाब पंजाब राज्य
पंजाब राज्य में। और पंजाब राज्य में किस जिला में है?
जिला में है मकरान।
नहीं, मांटगोमरी जिला में।
मांटगोमरी मांटगोमरी रावी नदी।
बहुत अच्छा। और किस नदी किनारे है? आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है।
रावी नदी।
चलिए आगे क्या है? 1922 में किस नदी की खुदाई हुई थी? ए, किस स्थल की खुदाई हुई थी? मोहनजोदड़ो। ये किस देश में है?
पाकिस्तान।
डी।
बहुत अच्छा, चलो आगे देखते हैं जल्दी जल्दी। उनतीसवां सवाल क्या है? तो अट्ठाईसवां सवाल भी हो गया। उनतीसवां सवाल जो है, उनतीसवां सवाल जो है कि खोज करता है और स्थल को, ठीक है, खोज किसने किया? तो ऑप्शन ए में मतलब पहला नंबर में क्या है? सूरजभान। तो सूरजभान किस हड़प्पा स्थल की खुदाई की थी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन क्या इसमें किसमें मिलान होगा?
किससे मिलान होगा? तो सूरज भान जो है बता चुके थे कि राखी गढ़ी, सूरज भाई याद किए थे हम लोग। और राखी घड़ी क्या है, राखी किसको बांधते, भाई को ना, तो सूरज भाई सूरज भान एक ही जैसे लग रहा है ना। तो तो सूरज भान किस स्तर की खुदाई किए थे, राखी गढ़ी की खुदाई किए थे। एस आर राव ने किसकी खुदाई किए थे, तो लोथल की, तो एस आर राव जो है उससे ऑप्शन डी मिलेगा, ठीक है। चलिए जगपति जोशी किसकी खुदाई किए थे, तो इससे किस सुरकोटरा की खुदाई किए थे, इसलिए ये ई में मिलेगा। चलिए उसके बाद क्या चौथा में क्या है, ब्रजवासी लाल किसकी खुदाई किए थे, तो ब्रजवासी लाल बीबी लाल किसने किए थे, और तो कालीबंगा, कालीबंगा को भी हम लोग बोल सकते हैं बीबी, ठीक है। तो बीबी का खुदाई किसने किया था, बीबी लाल ने, ठीक है। तो मतलब ब्रजवासी लाल की खुदाई, ब्रजवासी जो लाल है ये कालीबंगा की खुदाई की है। लास्ट क्या है, दयाराम सहनी ने किसकी खुदाई की थी, हड़प्पा नामक स्थल से खुदाई की थी। चलिए ठीक है, तो ये हम लोग का उनतीसवीं मिलान करने वाला था, ये टोटल पाँच पाँच नंबर का था, ठीक है। तो ये हम लोग का कंप्लीट हो गया। इसके बाद क्या है, अब भरने वाला है, क्या है ये, अब क्या है, भरने वाला है। तो पहला सवाल क्या है, पुरातत्व डैश भाषा का शब्द है, किस भाषा का शब्द है पुरातत्व, तो संस्कृत भाषा का शब्द। दूसरा सवाल क्या है, सिंधु सभ्यता के निवासियों ने एक डैश लिपि का आविष्कार किया था, किस लिपि का आविष्कार किया था, तो भाव चित्रात्मक लिपि का आविष्कार किया था, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद देखा जाए बत्तीसवां सवाल क्या है, मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक डैश मूर्ति मिली, तो एक कांसे की स्त्री नर्तकी मिली, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद अगर देखा जाए तैंतीसवां सवाल क्या है, सिंधु सभ्यता का डैश बंदरगाह स्थल था, तो लोथल जो था बंदरगाह स्थल, गोदीवारा स्थल या पत्तन स्थल या सी पोर्ट उसको कहा जाता है, ठीक है। चलिए स्थल था। चौंतीसवां सवाल क्या है, सैंधववासी मिठास के लिए डैश का प्रयोग करते, मीठा करने के लिए कोई चीज़ को मीठा करने के लिए, अपने खाने को मीठा करने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते थे, तो वो लोग शहद का प्रयोग करते थे। किसका, शहद का ये लोग प्रयोग करते थे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषता यहाँ की डैश प्रणाली थी। पैंतीसवां सवाल क्या है, हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषता यहाँ की डैश प्रणाली थी, तो इसका सही जवाब क्या होगा, नगर नियोजन प्रणाली थी, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या था, वहाँ का जो पूरे जो नगर का जो नियोजन किया गया था, पूरा एक प्लानिंग के साथ पूरा नगर बसाया गया था, ठीक है। तो ये वहाँ का एक अच्छा सा प्रणाली था, विशेषता है या खास बात है, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग का सवाल क्या है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, मतलब आपको उसको कम से कम पचास शब्दों में जवाब देना था या तीस शब्दों में जवाब देना था। तो पहला सवाल क्या था, हड़प्पा की धार्मिक एवं सामाजिक जीवन के बारे में बताएं। दूसरा सवाल क्या था, हड़प्पा सभ्यता की राजनीतिक एवं आर्थिक स्थिति की विवेचना कीजिए।
अरे माही तुम बनेबे कहाँ किया तुम बनेबे कहाँ किया?
तीसरा सवाल क्या था, हड़प्पा सभ्यता के पतन के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए। और चौथा सवाल क्या है, हड़प्पा सभ्यता के निर्माताओं के प्रति विद्वानों का मत क्या है बताएं। और पांचवा सवाल क्या है, हड़प्पा सभ्यता के विस्तार पर प्रकाश डालिए। ये पांच सवाल थे जो क्या कर सकते हैं, इसको सब्जेक्टिव था ये, ठीक है। चलिए, तो इसका भी जवाब आप अच्छे से दे दीजिएगा। तो इसके बारे में, हड़प्पा सभ्यता के बारे में जो जो मेन बात थे उसका ये सब्जेक्टिव है, और ये अगर इस पांचों का जवाब दे देते तो मतलब हड़प्पा सभ्यता आपका पूरा बढ़िया से कंप्लीट हो जाएगा। इस पांचों का जवाब भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट डे देखेंगे हम लोग। और अभी आप लोग अच्छे से कॉपी में लिख लीजिएगा और हम बताएंगे तो आप मैच कर लीजिएगा क्या क्या लगभग, ठीक है। चलिए, सबका ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव जो होता है सबका अलग अलग सोच से होता है, क्योंकि सब्जेक्टिव अपने हिसाब से लिखते हैं सारे लोग, है ना। तो कोई आदमी पहले कुछ और बाद में कुछ और लिख देते हैं, लेकिन बात लगभग कहने का सेंस जो होता है सेम ही होता है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं सारा आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट डे हम लोग क्या पढ़ेंगे, ऐतिहासिक काल पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, क्योंकि पहले हम लोग दो वीडियो के माध्यम से हम लोग क्या क्या पढ़ चुके हैं, तो दो वीडियो के माध्यम से हम लोग पाषाण काल को मतलब प्रागैतिहासिक काल को बढ़िया से पढ़ चुके हैं। फिर इसके बाद हम लोग, है ना, इसके बाद आद्य ऐतिहासिक काल मतलब प्रोटो हिस्टोरिक एरा को बढ़िया से पढ़े थे। प्रोटिक, प्रोटो हिस्टोरिक एरा में हड़प्पा सभ्यता को पढ़ा जाता है, तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में चार दिनों में हम लोग बहुत बढ़िया से पढ़े। फिर उसके बाद टेस्ट दिए, पाषाण काल के बारे में पढ़े दो दिन, फिर उसके बाद टेस्ट दिए, फिर हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़े, फिर उसके बाद टेस्ट दिए। फिर इसके बाद हम लोग ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे, और ऐतिहासिक काल काफ़ी लंबा पीरियड है, है ना। तो इसमें क्या करेंगे, एक टॉपिक खत्म होगा फिर टेस्ट, फिर एक टॉपिक खत्म होगा फिर टेस्ट, ताकि आप लोग का रिवाइज भी हो, रिवीजन भी हो, बढ़िया हो, ठीक है। और एक टेस्ट क्या होगा सबका, जैसे कि अब हम लोग नेक्स्ट टेस्ट लेंगे, किसका किसका टेस्ट लेंगे हम लोग, तो पाषाण काल को और हड़प्पा सभ्यता को दोनों को मिक्स करके एक टेस्ट ले लेंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, आधे ऐतिहासिक, ऐतिहासिक काल को अच्छे से देखेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं सारा अच्छा लगा होगा, है ना। तो हमसे पढ़ने के लिए, इसी तरह डेली पढ़ने के लिए, है ना, रोज़ तीन बजे करीब अपलोड कर दी जाती है, कभी कभी देर भी हो जाती है, है ना। तो हमसे पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, है ना। ये ऑब्जेक्टिव था, इसलिए इसमें कुछ ज़्यादा कुछ बताया नहीं है, पर इन सारे बातों को बढ़िया से पढ़ाया जा चुका है। आप चैनल में प्लेलिस्ट में ज़रूर चेक कीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक, है ना, आ, आ, मतलब हमसे पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल भी बजा दें। Thank you so much for watching this video.